नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात कर रहे हैं राशिफल September- 2019 की। दो प्रकार के व्यक्ति होते हैं, एक जो राशिफल को मानते हैं, दूसरे जो राशिफल को नहीं मानते। यह प्रोग्राम उन व्यक्तियों के लिए है जो राशिफल को मानते हैं, उसकी इंपॉर्टेंस समझते हैं, उससे ज्ञान लेते हैं और अपना जीवन सही बनाने के ओर प्रयत्नशील रहते हैं। एक वर्ष में 12 माह होते हैं, एक माह में 30 दिन होते हैं। यदि आपको आपके 30 दिन की गणना समय से पूर्व पता चल जाए कि अगले माह में आपके साथ में क्या होने वाला है, आपके साथ में क्या नेगेटिव चीज़ होने वाली है, क्या पॉजिटिव होने वाली है, यदि आपको कोई मदद मिल सकती है हमारे इस प्रोडक्शन से तो आपको अवश्य लेनी चाहिए अपनी योजनाएं बनाने में, अपनी प्लानिंग करने में। और आपकी प्लानिंग होगी तभी इस राशिफल का आपको फ़ायदा मिलेगा। आप इस मंथ में जाने के बाद में अर्थात सितंबर खत्म होने के बाद में इसी वीडियो को वापस देखिएगा कि क्या कुछ आपके साथ में सही घटा है। चाहे आप अगस्त की बात कर लीजिए, अगस्त का जो वीडियो आपने देखा होगा उसको वापस देखिएगा सितंबर स्टार्टिंग में या अगस्त एंड में, तो आपको समझ में आएगा कि जो कुछ आपने देखा था, जो कुछ आपने जाना था राशिफल में, वो आपके योग्य था, आपके काम आया या नहीं आया। मैं mesh से लगा करके मीन राशि तक प्रत्येक राशिफल, प्रत्येक राशि के लिए गेन एंड वेल्थ, परिवार का सुख, एजुकेशन एंड कंपटीशन, स्वास्थ्य, आपकी घरेलू जिंदगी अर्थात दाम्पत्य सुख, आपका कैरियर और आपकी ट्रैवलिंग, इन सब के बारे में बात करूंगा। अर्थात कंसोलिडेटेड राशिफल के रूप में मैं प्रत्येक माह का राशिफल आपको बताने जा रहा हूं। और अब बारी है September- 2019 की। सबसे पहले लेते हैं mesh rashi. तो mesh rashi के व्यक्तियों को इस माह के आरंभ में ही राहु राशि से थर्ड हाउस में है, राशि से फिफ्थ हाउस में एक साथ में चार ग्रह विद्यमान हैं, सूर्य, बुध, शुक्र और मंगल। राशि से एट्थ हाउस में बृहस्पति है जो कि 11 अगस्त 2019 को मार्गी हो चुके हैं। जिन जिन व्यक्तियों को बृहस्पति से रिलेटेड समस्याएं थी वो सब अभी राहत देख रहे होंगे और आने वाली 5 नवंबर को बृहस्पति अपनी स्वयं की राशि, अपनी मूल त्रिकोण राशि में चले जाएंगे। वहां से वो 5 राशियों को और इम्प्रूव देंगे और अपनी दृष्टि देंगे, उससे और अच्छा फल मिलेगा जिन जिन राशियों से संबंधित वो फल देंगे। 18 September- 2019 को शनि मार्गी हो जाएंगे। जिन व्यक्तियों को शनि की साढ़े साती चल रही है, शनि वहां पर राहत देंगे, क्योंकि सौम्य ग्रह जब वक्री होते हैं तो अति सौम्य हो जाते हैं और पापी ग्रह जब जब वक्री होते हैं तो अति क्रूर हो जाते हैं, अति पापी हो जाते हैं और शनि को पापी ग्रह की, क्रूर ग्रह की संज्ञा दी गई है।
तो आइए सबसे पहले mesh rashi में बात करते हैं गेन की और वेल्थ की। तो, तो यहाँ पर गेन का मालिक शनि है। शनि की तीसरी दृष्टि, थर्ड दृष्टि हमेशा बेटर है, हमेशा पॉजिटिव है। हर ग्रहों को अपने से 180 डिग्री देखने का सौभाग्य प्राप्त होता है, अर्थात उनको वो दृष्टि दी हुई है। अपने से सातवीं राशि को वो संपूर्ण दृष्टि अर्थात पूर्ण दृष्टि से देखते हैं, दृष्टिपात करते हैं। लेकिन कुछ ग्रहों को विशेष दृष्टियां दी गई है, ठीक, जैसे कि शनि को थर्ड एंड टेंथ, बृहस्पति को फिफ्थ एंड नाइन्थ, मंगल को फोर्थ और एट्थ, यह विशेष दृष्टियां हैं। और ग्रहों की दृष्टियों में ही अमृत है। ग्रहों की दृष्टियों से ही आपको जो कुछ भी राशिफल है वो देखने का, समझने का मौका मिलता है। जो ग्रह विद्यमान है वो तो वहीं पर विद्यमान रहे। जैसे आपकी जन्म कुंडली में कोई ग्रह जहां पर विद्यमान है वो जीवन भर के लिए वहां फिक्स हो गया, क्योंकि जिस दिन आप पैदा हुए थे उस समय की स्थिति है वो आपकी जन्म कुंडली है। आज की तारीख में वो ग्रह कहाँ है, आज की तारीख में वो ग्रह किन ग्रहों के साथ में कितनी डिग्री पर बैठा हुआ है, यह सब कुछ देखने का, यह सब कुछ गणनाओं करने का या विश्लेषण करने का एक आधार है जिसको ज्योतिष कहा जाता है। तो गेन की स्थिति के रूप में तो शनि की तीसरी दृष्टि इंप्रूवमेंट देगी आपको गेन के लिए, आपको इनकम के लिए। जो कुछ भी आपको बकाया पैसा रुका हुआ है या आमदनी के साधन में ऑब्स्टिकल्स हैं, बाधाएं हैं, वो भी 18 सितंबर के बाद में नहीं रहेंगी, अर्थात वहाँ भी आपको इंप्रूवमेंट हासिल होगा। बृहस्पति राशि से एट्थ हाउस में है और उसकी दृष्टि राशि से सेकंड हाउस पर है। बृहस्पति की दृष्टि हमेशा पॉजिटिव रहती है। जो भी आपको शिक्षा देते हैं, चाहे आपके गुरु हैं, चाहे संत हैं, चाहे महात्मा हैं, चाहे पादरी है, जो भी आपकी ज़िंदगी में सुख देते हैं, परामर्श देते हैं, ज्ञान देते हैं, वो सब आपका भला चाहते हैं। और जो देवगुरु बृहस्पति है वो स्वयं अपना भला नहीं करते, वो जहाँ देखते हैं, जहाँ जहाँ ज्ञान बांटते हैं वहीं सबका भला करते हैं। तो बृहस्पति की जहाँ जहाँ दृष्टि होगी वहाँ वहाँ इंप्रूवमेंट आएगा। जो बृहस्पति राशि से एट्थ हाउस में है, बृहस्पति स्वयं पीड़ित है, लेकिन जहाँ देखते हैं वहाँ इंप्रूवमेंट करेंगे। बृहस्पति ट्वेल्थ हाउस को देखते हैं, बृहस्पति सेकंड हाउस को देखते हैं, बृहस्पति फोर्थ हाउस को देखते हैं, अर्थात अपनी उच्च दृष्टि को, उच्च भाव को भी देखते हैं। तो बृहस्पति की दृष्टि सेकंड हाउस पर है। सेकंड हाउस धन और संपत्ति का, आपकी वेल्थ का है। तो बृहस्पति को यहाँ देखने के कारण और 11 अगस्त 2019 से बृहस्पति के मार्गी होने से आपके फाइनेंशियल स्ट्रेंथ में वृद्धि होगी, आपके बॉन्ड्स में, आपकी ज्वेलरी में, आपके ऑर्नामेंट्स में, चाहे वो रत्न जवाहरात हैं, चाहे वो गोल्ड ज्वेलरी है, चाहे वो शेयर सर्टिफिकेट्स हैं, चाहे वो और किसी ढंग से ज़मीन जायदाद है, उसमें इंप्रूवमेंट आएगी, उसमें स्ट्रेंथ बढ़ेगी, अर्थात आपकी इनकम भी बढ़ेगी। तो साथ साथ इनकम डाइवर्ट भी होगी किसी न किसी फिक्स एसेट के रूप में, किसी न किसी स्ट्रेंथ की वृद्धि के रूप में, अर्थात इनकम या गेन एंड वेल्थ दोनों ही इस माह आपके लिए पॉजिटिव है और 18 सितंबर के बाद में और ज़्यादा पॉजिटिव है।
आइए अब बात करते हैं फोर्थ हाउस की, आपके पारिवारिक सुख की। राशि से थर्ड राहु है, वो 19 सितंबर 2020 तक कंटिन्यू आपके लिए बेटर है। राशि से थर्ड राहु हमेशा हमेशा अच्छी प्लानिंग, एग्जीक्यूशन, बहुत अच्छी प्लानिंग के साथ में फार विजन प्लानिंग बोल सकते हैं, अर्थात दूरदर्शी वाली प्लानिंग। और जब राहु राशि से थर्ड है तो आपकी बहुत अच्छी प्लानिंग के साथ साथ में अचीवमेंट और प्रोग्रेस देने का काम भी करेगा, क्योंकि राहु के पास में सिर्फ फोर हेड है, राहु के पास में सब सोचने की शक्ति है, लेकिन केतु के पास में सोचने की शक्ति नहीं है, सब घटनाओं को करने की शक्ति है। तो यहाँ पर राहु राशि से थर्ड हाउस में राहु हमेशा बेटर है और आपके छोटे भाई बहनों के लिए मार्ग प्रशस्त करेगा, इंप्रूवमेंट के लिए, प्रोग्रेस के लिए, अर्थात उनसे आपको भी फायदा होगा। और यदि उनकी जिम्मेदारी आपके पास में है तो उससे आप खुश हो जाएंगे, उनकी इंप्रूवमेंट से, उनकी प्रगति से, उनको अपनी पाँव पर खड़ा होने में भी मदद करेगा ये राहु। फोर्थ हाउस जहां तक पारिवारिक सुख की बात है, बृहस्पति फोर्थ हाउस को देखता है जहां पर कि उसकी उच्च की भाव भी है, अर्थात वो दृष्टि जो कि उच्च के भाव पर है। तो ऐसी स्थिति में बृहस्पति जहां पर देखेगा वहां इंप्रूवमेंट करेगा, अर्थात पारिवारिक स्थिति में इंप्रूवमेंट आएगी। ठीक, परिवार के लिए गहने, परिवार के लिए कोई न कोई सुख सुविधाओं के साधन आप जोड़ेंगे। लेकिन इसके साथ में ही एक स्थिति और है, फोर्थ हाउस के एक तरफ राहु है, एक तरफ सूर्य और मंगल है। इस स्थिति को पाप कर्तरी योग कहा जाता है, अर्थात पापी ग्रहों के बीच में जो भाव आएगा उसका सुख कम मिलेगा। अर्थात कोई न कोई ऐसी स्थितियां जरूर बनेंगी जब माताजी के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता बनेगी। हालांकि होगा कुछ भी नहीं, अहित कुछ भी नहीं होगा, यह मैं विश्वास दिला सकता हूं, लेकिन कुछ न कुछ ऐसी कानाफूसी, कुछ न कुछ ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग जैसी स्थितियां आएगी जिससे आप परेशान भी हो सकते हैं, क्योंकि पापी ग्रह अपना काम जरूर करेंगे। पाप कर्तरी योग का अर्थ यही है, आप जहां रहते हैं आपके पड़ोस में भी कोई ऐसा व्यक्ति रहता है जिसको समाज कंटक कहा जाता है, अर्थात अच्छा व्यक्ति नहीं कहा जा सकता है। दूसरे तरफ भी कोई न कोई ऐसे व्यक्ति रहते हैं जिसको सिर्फ और सिर्फ दुश्मनी के लिए, आवेश के लिए, क्रोध के लिए, लड़ाई झगड़े के लिए जाना जाता है। तो आप दोनों ओर से परेशान ही रहेंगे। इस ढंग से आप समझ सकते हैं कि योग या ग्रह किस ढंग से अपना काम करते हैं, आपको कैसे दुखी करते हैं, आपको पीड़ित करते हैं। तो सब मिला करके आप परिवार में सुख के साधन आएंगे। बृहस्पति जहां देखेगा वहां इंप्रूवमेंट करेगा, आपकी जो जीवन स्थिति है, आपका जो सामाजिक स्टेटस है उसमें इंप्रूवमेंट आएगा, जो भौतिक साधन है वो बढ़ेंगे। हो सकता है भूमि वाहन वाहन भूमि भवन और वाहन पर आप पैसा खर्च करें तो आपका स्टेटस तो बढ़ जाएगा, लेकिन आप भीतर ही भीतर परेशान हो सकते हैं इन इन जो रिश्तों से, या आपस में कोई न कोई मन मुटावल से, या ये बोल सकते हैं कानाफूसी से, मिसअंडरस्टैंडिंग से परेशानी हो सकती है। लेकिन ये परेशानी ज़्यादा दिन नहीं रहेगी, क्योंकि सेवनटीन सितंबर को सूर्य बदल जाएगा, और साथ ही साथ 24 सितंबर को मंगल बदल जाएगा। ये दोनों स्थितियां बदलते ही अतः सबसे पहले 17 सितंबर को सूर्य बदलेगा, वहाँ से स्थिति कुछ और इम्प्रूवमेंट भी आएगी, क्योंकि राशि से सिक्स्थ हाउस में सूर्य आ जाने से इम्प्रूवमेंट आएगा। आइए अब बात करते हैं एजुकेशन की। एजुकेशन का स्वामी सूर्य है और सूर्य वहीं पर स्थित है, अपने खुद की राशि में स्थित है बुध के साथ में। तो सूर्य और बुध जब भी एक साथ में होंगे बुध आदित्य योग हो जाएगा। बुध और शुक्र जब भी साथ में होंगे आदमी बहुत ज़्यादा लॉजिकल हो जाएगा, हर चीज़ के पीछे रीज़न ढूंढेगा। जब तक उसको कारण नहीं समझ में आएगा, जब तक वो बात नहीं मानेगा। तो एक स्टूडेंट के लिए इससे अच्छी स्थिति क्या हो सकती है? वो जितना ज़्यादा हो जिज्ञासु हो, जितना ज़्यादा वो क्यूरियोसिटी हो, हर विषय को, हर सब्जेक्ट को वो समझे। और जो कंपटीशन दे रहे हैं और जो प्रशासनिक सेवा में कंपटीशन दे रहे हैं, जो बहुत अच्छी पोस्ट के लिए इंटरव्यू देना चाहते हैं, ये टाइम पीरियड उनके लिए बहुत बेटर है। और 17 सितंबर से पहले यदि कोई इंटरव्यू होता है तो आपको काफ़ी बेटर स्ट्रेंथ, काफ़ी बेटर सक्सेस मिलने के योग हैं। आप कॉन्फिडेंट होकर के इंटरव्यू फाइट कर सकते हैं, एग्जाम फाइट कर सकते हैं। और जो जो पर्सन ठीक मार्केटिंग से रिलेटेड कोई भी कोर्स कर रहे हैं, चाहे वो एमबीए कर रहे हैं, एमबीए मार्केटिंग कर रहे हैं, या कोई टेलीकॉम सेक्टर से रिलेटेड इंजीनियरिंग कर रहे हैं, क्योंकि बुध और मंगल भी दोनों साथ में हैं, तो इस सितंबर माह में 17 सितंबर से पहले कोई एग्जाम है, पहले कोई इंटरव्यू है, तो ये टाइम पीरियड काफ़ी बेटर है। अब बात करते हैं हम अगला आपका जीवन का हिस्सा सिक्स्थ हाउस स्वास्थ्य। तो यहाँ देख लीजिए कि सिक्स्थ हाउस का स्थिति बुध है, बुध अपने स्थान से अपने स्थान से नाश भाव में, अपने स्थान से ट्वेल्थ हाउस में, लेकिन ये स्थिति ज़्यादा दिन नहीं रहेगी, क्योंकि टेंथ सितंबर को बुध बदल करके अपनी उच्च राशि में आ जाएंगे, जहां पर कि शनि अपनी टेंथ दृष्टि से सिक्स्थ हाउस को देख रहे हैं। तो जो ही बुध उच्च राशि के हो जाएंगे तो सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड ही अगर उच्च राशि का मोस्ट पॉजिटिव है तो क्या होगा, कोई भी रोग हो जाएगा तब भी आप में स्ट्रेंथ इतनी रहेगी, सामर्थ्य इतना रहेगा कि आप उस रोग से फाइट कर पाएंगे। अतः रोग आपका अहित ना कर पाएगा और ना कोई कंपटीटर्स, ना कोई रोग, कर्ज, क्लेश आपको परेशान कर पाएगा। कोई भी वाद विवाद हो आपकी जय जरूर होगी, अर्थात आप पराजय नहीं हो पाएंगे। नाइन्थ सितंबर को शुक्र अपनी नीच राशि में आ जाएगा और ठीक एक दिन बाद में अर्थात टेंथ सितंबर को बुध भी वहीं आ जाएगा। तो जो स्थिति आज है बुध और शुक्र साथ में होने से जो स्थिति बनी हुई है वो सेम स्थिति कुंडली में सिक्स्थ हाउस में भी बन जाएगी, लेकिन इससे बेटर बनेगी, क्योंकि जहां पर बुध उच्च राशि का है, शुक्र वहीं नीच राशि का आ जाएगा, तो इसको विपरीत राजयोग की स्थिति में देखा जाएगा। तो यहाँ पर शुक्र नीच राशि का होने के बावजूद भी कोई कष्ट नहीं मिलेगा दाम्पत्य सुख में, या आप बोल सकते हैं सेकंड हाउस अर्थात फाइनेंशियल स्ट्रेंथ वेल्थ के सेक्टर में, क्योंकि शुक्र उस भाव का भी मालिक है, सेवंथ हाउस का मालिक है तो सेकंड हाउस का भी मालिक है, तो शुक्र नेगेटिव हो जाएगा। हो सकता है बहुत से लोग आपको आपको ये बोलें कि शुक्र नेगेटिव होने से आपका बहुत अहित हो सकता है।
हो सकता है हेल्थ प्रॉब्लम में आ सकती है, हो सकता है फाइनेंशियल स्ट्रेंथ में प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन ऐसा होगा नहीं। ज्योतिष के सिद्धांत हैं, वो अपना काम करेंगे। ज्योतिष हमेशा सही है, ज्योतिष ही गलत हो सकता है, हो सकता है मैं गलत हो जाऊं, लेकिन जो ज्योतिष का विज्ञान है, जो हमारे ग्रंथ हैं, जो कुछ भी हमारे ऋषि मुनि बोल करके गए हैं, लिखित करके गए हैं, इतने सारे शास्त्र हैं, इतने सारे पुराण हैं, वो झूठ नहीं हो सकते, क्योंकि ज्योतिष आज की नहीं है, ज्योतिष कोई 100 साल 200 साल की नहीं है, ज्योतिष बहुत सैकड़ों साल पीछे चले जाइए तब भी ज्योतिष का विद्यमान थी। अर्थात ज्योतिष का अर्थ पंचांग से है। और आप देख लीजिए, श्री राम का जन्म हुआ तो राम नवमी बोला गया, श्री कृष्ण का जन्म हुआ तो जन्माष्टमी बोला गया। तो इस सिचुएशन का अर्थ यही है कि ज्योतिष उस समय भी मौजूद थी। जितना समय आप पीछे जा सकते हैं आपको ज्योतिष का इतिहास देखने को जरूर मिलेगा। तो ज्योतिष कभी असत्य नहीं है, उसको देखने वाले, उसको जानने वाले, हो सकता है ना समझ हो, हो सकता है कम एक्सपीरियंस हो, और हो सकता है कि वो अपने किसी स्वार्थ के वशीभूत भी गलत बोल सकते हैं। मैं किसी की आलोचना, किसी का विरोध नहीं कर रहा हूं, इसलिए कोई भी व्यक्ति ये अपने ऊपर नहीं ले। मेरा काम ज्योतिष को ईमानदारी के साथ में आप तक बताना है, आप तक ये ज्ञान पहुंचाना है। सही या गलत ये निर्णय भी आपको करना है, और आपको कितना फायदा हुआ ये सब भी आपका ही है। इसलिए हमेशा किसी ज्ञान को पहले परखिए, उसके बाद में उसको उपयोग लीजिए। मेरा ये सिद्धांत है, मैंने ये सिद्धांत आप तक इसीलिए पहुंचाया। तो जहाँ तक रोग की बात है, जहाँ तक कंपटीशन की बात है, वाद विवाद की बात है, कोर्ट कचहरी की बात है, आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। 18 सितंबर 2019 से जो ही शनि मार्गी हो, हो जाएगा, आपको और इंप्रूवमेंट हासिल होगा। अर्थात कोई मामले यदि अटके हैं कोर्ट कचहरी में तो भी सेटलमेंट की संभावना होगी। यदि आपकी पराजय होती दिख रही है तो मैं आपको ये बोल सकता हूँ, ये विश्वास दिला सकता हूँ कि वो स्थिति बदल जाएगी, वो स्थिति आपके फेवर में होती हुई दिखाई देगी, क्योंकि समय आगे आपका और अच्छा आने वाला है और बेटर होने वाला है। आप जो भी गड्ढे में गिरे हुए हैं उसमें से बाहर निकलने के लिए साधन आपको मिलने वाले हैं। इसलिए कोई भी शंका अपने दिल में मत रखिएगा। जितनी आपकी सामर्थ्य है, जितनी आपकी स्ट्रेंथ है, जितनी आपका परिश्रम कर सकते हैं वो करिए, आप इन झंझटों से बाहर आ जाएंगे। आइए अब बात करते हैं आपके जीवन के महत्वपूर्ण हिस्से अर्थात दाम्पत्य सुख की। शुक्र सेवंथ हाउस का लॉर्ड शुक्र है अभी, अर्थात माह के आरंभ में शुक्र इस भाव से इलेवेंथ स्थान पर है, सूर्य के साथ में अस्त हो सकता है, अस्त ही होगा। लेकिन इसके साथ में ये बोल सकते हैं कि शुक्र जो ही बदलेगा, 9 सितंबर को शुक्र बदलेगा, उसके बावजूद भी स्थिति नेगेटिव नहीं होगी। लेकिन आपको सावधानी जरूर रखनी पड़ेगी कि जो ग्रह नेगेटिव है, नीच राशि का है, वो अपना प्रभाव कहीं न कहीं तो दिखलाएगा ही दिखलाएगा। चाहे बुध उसको कितना भी कंट्रोल कर ले, फिर भी सावधानी आपको रखनी पड़ेगी, क्योंकि शुक्र सेवंथ हाउस जहां पर तुला राशि है, शुक्र की मूल त्रिकोण राशि है, वहां पर आपने ध्यान रखना है। अर्थात दाम्पत्य सुख में जहां तक हो सके कोई भी छोटा सा भी बिंदु आप उसको तिल का ताड़ मत बनाइए। जहां तक हो सके एडजस्टमेंट और कॉम्प्रोमाइज़ की नियति रखिए, इच्छा रखिए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। समटाइम आप झुक जाइए, समटाइम आपकी पत्नी अपने आप कॉम्प्रोमाइज़ मोड पर आ जाएगी, तो कहाँ प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम जब आती है जब ईगो वाली बात आ जाती है कि मैं ही सही हूँ या मैं ही कमा रहा हूँ, जो मैं बोल रहा हूँ वो ही सही है और मेरी बात ही माननी चाहिए, मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी है। ये सारी चीज़ें कोई समय में थी, आज की तारीख में नहीं है मेरे भाई। इसलिए जो कुछ भी यूनिटी हो सकती है, यों भी परिवार छोटे से छोटे होते जा रहे हैं और सिर्फ दो या चार लोग घर में हैं, उससे अच्छा है कि आप अपने आप को कंट्रोल करें, नियंत्रण करें। तो दाम्पत्य सुख में जो कुछ भी रिलेशन में है, जो कुछ भी फ्रेंडशिप में है, उन लोगों को जरूर इस समय कष्ट की स्थिति हो सकती है, इस समय जरूर कोई न कोई दरार उत्पन्न होने की स्थिति आ सकती है, लेकिन अपने आप को यदि शांत रखेंगे तो थोड़े टाइम में ही ये स्थिति भी बदल जाएगी। अर्थात आप देखिएगा 9 सितंबर को शुक्र बदलेंगे, उसके बाद में जो ही शुक्र अगली राशि में चले जाएंगे, तुला राशि में चले जाएंगे, यह स्थिति आपके लिए पुरानी हो जाएगी। ये जो स्थिति, ये संकट है, ये टेम्परेरी है, इसलिए टेंशन ना रखें। थोड़े दिन के लिए यदि कोई वाद विवाद होता है तो अपने आप को कूल मोड पर ले आइए, अपने आप को एक कदम पीछे खींच लीजिए, कोई समस्या नहीं आने वाली है। और जो घर गृहस्थी में हैं उनके लिए कोई नई बात नहीं है, होता है वाद विवाद होता है, वापस ठीक भी हो जाता है। कभी वाद विवाद होता है तो उसको आपने बड़ा नहीं करना है, और जो भी वाद विवाद है वो अकेले में निपटाइए, दूसरों के सामने कभी भी वाद विवाद मत निपटाइए, क्योंकि बच्चों के ऊपर इस चीज़ का बहुत असर पड़ता है। और जो आपके पारिवारिक जो बुजुर्ग हैं, जो भी आपके पेरेंट हैं, वो भी आपको ये ऐसा लड़ते झगड़ते देख करके बहुत दुखी होते हैं कि हमने क्या सोच करके शादी की थी, क्या सोचा था ज़िंदगी में कि हमारा जो परिवार है सुखी होगा, और ये तो आपस में लड़ रहे हैं। तो उनके लिए कम से कम मत लड़िए और अपने बच्चों को एक अच्छा उदाहरण देने के लिए मत लड़िए। अब बात करते हैं आपके कैरियर की। ठीक, कैरियर का मालिक शनि है और शनि आपकी कुंडली में गेन हाउस का भी मालिक है जो कि भाग्य स्थान में है। तो एक केंद्र का अधिपति त्रिकोण में या त्रिकोण का अधिपति जब केंद्र में जाए उस स्थिति को राजयोग की स्थिति बोलते हैं। तो यहाँ पे कर्म का स्वामी शनि है जो कि केतु के साथ में है और नाइन्थ हाउस में है, अर्थात भाग्य भाव में है। तो 18 सितंबर के बाद में भाग्य में इंप्रूवमेंट आएगी, भाग्यवशात आपके काम बनेंगे। जो भी आपकी नौकरी के साथ में समस्याएं हैं, चाहे कोई भी अधिकारियों के साथ में समस्याएं हैं, वो समस्याएं भी धीरे धीरे डाइल्यूट हो जाएगी, नहीं रहेगी, यह मैं आपको बोल सकता हूँ। तो जहाँ पर आपका ऑफिस है, जहाँ पर आपके सबॉर्डिनेट बैठते हैं, आपसे नीचे के अधिकारी बैठते हैं, ऊपर के अधिकारी बैठते हैं, आप सामंजस्य बना करके रखिए, क्योंकि स्थिति बहुत जल्दी ठीक होने वाली है। अतः सितंबर का हाफ निकलने के बाद में सबसे पहले तो 15 सितंबर को सूर्य बदलेगा, वहाँ से इंप्रूवमेंट आएगी। और ये जो ऑब्स्टेकल्स आ रही थी आपके काम में, आपके ऑफिस में, आपके कैरियर में, वो इंप्रूवमेंट की स्टेज पे आएगी।
जो लोग स्विच ओवर करना चाहते हैं अपनी जॉब को, उन लोगों को थोड़ा सा रुकना चाहिए। अक्टूबर एंड में या अक्टूबर माह में प्रयास करेंगे, नवंबर में आपको सक्सेस मिल जाएगी। अब बात करते हैं आखिरी में ट्रैवलिंग की। तो यदि कोई भी धार्मिक उद्देश्य के लिए यात्रा करेंगे तो वो सफल हो जाएगी और इस माह में धार्मिक यात्राएं होने का योग है, क्योंकि ग्यारह सितंबर दो ग्यारह अगस्त 2019 के बाद में बृहस्पति मार्गी हो चुके हैं और मंगल की दृष्टि है, इसलिए भी मैं ये बोल सकता हूँ कि मंगल जब आगे बदलेगा, 24 सितंबर से कन्या राशि में जाएगा, तब भी मैं ये बोल सकता हूँ कि फाइनेंस को लेकर के, फाइनेंस अरेंजमेंट को लेकर के, पैसे का अरेंजमेंट के लिए जो भी यात्राएं होंगी वो सक्सेसफुल होंगी। तो ये था राशिफल mesh rashi के लिए। आप हमेशा निश्चिंत होकर के जो भी आलोचनाएं करना चाहें वो आलोचनाएं करें, कोई भी समस्या नहीं है। आपकी जो भी विचार होंगे वो सब मैं देखूंगा, मैं पढ़ूंगा और उसका रिप्लाई भी दूंगा। आइए अब बात करते हैं उपायों की। ये उपाय mesh rashi के व्यक्तियों के लिए हैं। जो ये राशिफल में मैंने नेगेटिविटी बताई है, कोई सेक्टर में जहाँ पर प्रॉब्लम आएगी, समस्या आएगी, तो आपको उपाय भी करने पड़ेंगे। तो mesh rashi के लिए जो भी व्यक्ति अपने आप को समस्याओं में घिरा पाए वो व्यक्ति हनुमान जी की पूजा उपासना अवश्य करे और दैनिक नियम में बजरंग बाण का पाठ करने का नियम अपना ले। जिन व्यक्तियों को सितंबर माह में घर परिवार में कोई न कोई समस्याओं का सामना करना पड़ेगा वो जरूर रामायण का पाठ करें या सुंदरकांड का पाठ करें। इस राशिफल में अर्थात mesh rashi के राशिफल में मैंने सेवंथ हाउस से अर्थात दाम्पत्य सुख में कुछ न कुछ समस्या आएंगी ये बतलाया है। ऐसी स्थिति में आप शुक्रवार के दिन शाम के समय अपने घर परिवार की कोई भी बहन बेटियों को बुला करके सफ़ेद रंग की मिठाई खिलाएं या उनको जो भी उपहार दे सकते हैं वो देने का प्रयास करें। हमेशा जीवन में गृहस्थ सुख के लिए, दाम्पत्य सुख के लिए, अच्छी नींद के लिए, प्रैक्टिकल होने के लिए, कॉन्फिडेंस के लिए अपने बेडरूम में साइड टेबल पर एक पिरामिड आता है जिसे हम सिंपल भाषा में रिद्धि रिद्धि सिद्धि दाता पिरामिड बोलते हैं, उसको रखना चाहिए। वो एक प्रकार से थेरेपी है, आपको एनर्जाइज करने के लिए, आपको पॉजिटिव बनाने के लिए, आपको स्ट्रेंथ देने के लिए। तो जहाँ पर यह पिरामिड रहेगा वहाँ पे एटमॉस्फेयर नेगेटिव नहीं हो पाएगा। ऐसी स्थिति में आप जो पाएंगे वो शुभ पाएंगे, सुख पाएंगे, अर्थात आपकी लाइफ में क्वालिटी ऑफ टाइम आपको मिल पाएगा। आप जब सुबह उठेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि वास्तव में आप चार्ज हो चुके हैं। जो mesh rashi के व्यक्ति हैं उन लोगों को अपनी राशि का यंत्र अर्थात मंगल यंत्र, अपनी राशि का 15 यंत्र, साथ में उसका उपरत्न मूंगा या उसका उपरत्न से संबंधित एक लॉकेट आता है, वो आपको हमेशा पहन करके रखना चाहिए, ताकि जो राशि वाले व्यक्ति हैं उनको राशि की स्ट्रेंथ आपको हमेशा मिलती रहे। हमेशा आप उन स्ट्रेंथ से, उन शक्तियों से ओतप्रोत रहें, अर्थात आपका बचाव भी होता रहे और आपकी शक्ति भी जागृत रहे, आपको स्ट्रेंथ भी हमेशा महसूस होती रहे।
मंगल के लिए ही, अर्थात mesh rashi का अधिपति मंगल होता है, मंगल के लिए ही विचित्र वीर हनुमान कवच धारण करना सर्वश्रेष्ठ उपाय हो सकता है। जो भी mesh rashi के जातक है वो नियम अपना लें कि उन्हें मंगलवार का व्रत करना है। हर मंगलवार को आसपास कोई हनुमान मंदिर हो वहां जाकर के उनको सिंदूर का चोला चढ़ाएं। रोजाना हनुमान से संबंधित कोई भी मंत्र जाप करें, चाहे हनुमान चालीसा हो। बजरंग बाण का उपाय ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, क्योंकि उसके जब जब भी उपाय किए, यदि किसी व्यक्ति ने बजरंग बाण का उपाय किया, बजरंग बाण का जाप किया, तो उसको ज़्यादा समस्याओं से राहत मिली, इमीडिएट राहत मिली। तो ये तो उपाय जिनको करके आप अपने जीवन में कुछ न कुछ राहत प्राप्त कर सकते हैं। जो समय है वो तो अपना प्रभाव देगा, होनी तो होकर के रहेगी, अनहोनी को आप टाल सकते हैं और ये उपाय इसमें आपको राहत प्रदान करेंगे, मार्ग प्रशस्त करेंगे। आपका ये माह शुभ हो, आप सभी जो भी आपके प्रयास हैं वो आपको अनुकूल हो जाएं, आपको उसमें सफलता मिल जाए, ऐसी ही शुभकामनाओं के साथ में स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने बच्चों का, परिवार के बुजुर्गों का ख्याल रखें। नमस्कार, जय हिंद।